हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका studyhacks चैनल पे। जैसा कि आपको पता है कि अभी हमारी vocab की सीरीज चल रही है, जिसमें हम बात करते हैं vocab की एकदम बेसिक लेवल से, और जिन्हें कुछ नहीं भी आता होगा वो भी vocab बड़ी ही आसानी से सीख सकते हैं। आपने Mnemonics टेक्निक्स के बारे में सुना होगा, बहुत जगह पढ़ा भी होगा, लेकिन हम इसमें Mnemonics टेक्निक्स के अलावा भी कुछ यूज करते हैं। तो क्या यूज करते हैं, वो होता है पिक्चर टेक्निक, या फिर मैं स्टोरी के रूप में या फिर किसी इंसिडेंट के रूप में आपको चीज़ें याद करवा देता हूँ, ताकि जब आप exam में जाओ और जब आपको क्वेश्चन देखने को मिलेगा तो अचानक से स्ट्राइक कर जाएगा कि सर ने ये इंसिडेंट से ऐसे बताया था, इसका आंसर ये होगा। तो exam में आपको चीज़ें याद रहें, आपका कोई भी vocab गलती ना हो, इसलिए हम इन नए नए टेक्निक्स का यूज करते हैं ताकि आपको vocab से प्यार हो जाए। ठीक है, तो अभी तक हमारी 25 क्लास हो चुकी है। ठीक है, यूं कह सकते हो कि 25 एपिसोड हो चुकी है, आज 26 एपिसोड है। तो हमने काफ़ी कुछ सीखा है। सिर्फ हम vocab की बात नहीं करते, vocab का प्रैक्टिस भी करते हैं। किससे? तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से, जो कि exam के लिए बहुत ही रिलेवेंट होते हैं। और सिर्फ vocab ही नहीं डिस्कस करते हैं, ग्रामर के इंपॉर्टेंट रूल्स भी डिस्कस कर लेते हैं, ताकि आपका कंप्लीट प्रैक्टिस के साथ साथ कंप्लीट आपका तैयारी हो जाए english का। ठीक है, और हमारी जो क्लास होती है वो डेली फाइव पी एम पे होती है, मंडे टू फ्राइडे। ठीक है, सैटरडे को मैं स्टैटिक या फिर स्पेशल टॉपिक्स लाता हूँ, जो आप कमेंट करते हो कि सर इसके ट्रिक्स ला दो या फिर इसको शॉर्ट में बता दो ताकि चीज़ें क्लियर हो जाए। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं अपना क्लास। तो जैसा कि आपको पता है, आप हमारे साथ जुड़े होंगे, तो मैं क्लास के एंड में एक होमवर्क क्वेश्चन देता हूँ, जिन्हें आपको आंसर करते हैं वीडियो एंड होने के बाद। ठीक है, तो लास्ट क्लास का आंसर किया है कृष्णकांत ने, मधुलिका पाटिल ने, ठीक है, कोमल यादव ने किया है। ठीक है, तो इन लोगों ने सही सही आंसर किया। और ये जो वर्ड है मैं इसको आगे वन वर्ड में डिस्कस करूंगा। जैसा कि मैं आपको होमवर्क देता हूं तो अगले दिन मैं उसको डिस्कस कर देता हूं। ठीक है, तो इसके लिए आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। ठीक है, कोमल यादव लिख रहे हैं कि आपकी ट्रिक अच्छी लगती है, तो आप ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर करो ताकि उनको भी इस क्लास का फायदा हो सके। ठीक है, और हमारी क्लास में आपको बता दूं हार्डली 25 से 30 मिनट की होती है, जिसमें कंप्लीट ग्रामर भी करवा देता हूँ, vocab भी करवा देता हूँ, प्रैक्टिस भी करवा देता हूँ। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं आज का क्लास और जानते हैं आज का जो पहला वर्ड कौन सा है। तो आज का जो पहला वर्ड है वो है बोगस। मतलब क्या होता है? जाली। ठीक है, जिसको आप बोलते हैं फेक, काउंटरफीट, स्पूरियस, ये सब क्या है इसके सिनोनिम्स है। ठीक है, तो फेक का आपको पता ही होगा, जाली अब बोगस करते हैं। तो अगर आप कोई महंगा एयरपॉड लेने जाओ, ठीक है, मान लो एप्पल का लेना है, तो रियल वाला बहुत ज़्यादा कॉस्टली पड़ता है। ठीक है, तो आप क्या करते हैं, हमको तो लेना है उसी का है, दिखाना है, शो ऑफ करना है, तो हम क्या करते हैं फर्स्ट कॉपी ले लेते हैं, जो कि होता है फेक। ठीक है, जाली होता है, फर्स्ट कॉपी होता है। ठीक है, तो वो हमें सस्ता पड़ जाता है। ठीक है, तो आपको चीज़ें याद रहेंगी क्योंकि बहुत ही ईजी वर्ड है। ठीक है, Antonyms की बात कर लेते हो, वो हो जाएगा ऑथेंटिक, जेन्यून, मतलब क्या होता है असली, जो ओरिजिनल हो। ठीक है, चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है ब्रीच। ब्रीच मतलब होता है उल्लंघन। ठीक है, अगर आप ब्रीच को तोड़ो तो क्या क्या आता है, रीच। अभी से आप ले लो बिना आपके परमिशन के, ठीक है, बिना आपके परमिशन, ठीक है। अगर कोई भी आदमी बिना आपके परमिशन के आपके रूम तक रीच कर जाए या आपके पर्सनल डेस्क तक रीच कर जाए तो क्या होता है, वो क्या करता है, उल्लंघन करता है, ठीक है, चीजों का उल्लंघन करता है, वायलेशन करता है, ब्रेक करता है, रप्चर करता है, ठीक है। Law, agreement, code of conduct का क्या करता है, ब्रेक करता है, ठीक है। तो उसी को बोलते हैं ब्रीच, बिना आपके परमिशन से रीच हो गया, ठीक है, कहीं भी आप ऐसे ही याद रखना, ब्रीच बिना परमिशन के मेरे रीच कर गया, तो मतलब क्या किया उसने, वायलेशन किया, ठीक है, उल्लंघन किया, ठीक है। तो इसके एंटोनिम्स की बात कर ले तो वो हो जाएगा ओबे, अलाउ, ठीक है। अलाउ मतलब क्या होता है, अनुमति देना, ठीक है। तो जैसा कि आपको पता होगा कि हैकर्स लोग क्या करते हैं, आपके सोशल मीडिया अकाउंट को क्या करते हैं, ब्रीच करते हैं, वहां से डेटा कलेक्ट करते हैं और जिससे बेच देते हैं ब्लैक मार्केट में और बहुत सारा पैसा बना लेते हैं, ठीक है। तो आपको ये वर्ड क्लियर हो गया होगा, तो हम आगे बढ़ते हैं, ठीक है। चलिए आगे बात कर लेते हैं। नेक्स्ट जो वर्ड है वो है ब्रेविटी, मतलब क्या है, संक्षेप, ठीक है। अगर आप ब्रेव हो, ठीक है, आप ब्रेव हो तो आपको कोई भी कठिन कार्य दिया जाए तो आप उसको क्या करते हो, संक्षेप में कर लेते हो, मतलब छोटे छोटे टुकड़े में बांट के एकदम छोटा करके कर लेते हो, क्योंकि आप ब्रेव हो, आपको सारी कुछ पता है, ठीक है। तो आप ऐसे याद रखना है, ब्रेविटी मतलब संक्षेप, ठीक है। क्रिस्पनेस, ब्रीफ, कंसाइज क्या है, इसके सिनोनिम्स है, ठीक है। आप याद रखना कि आप ब्रेव हो तो कोई भी चीज अगर लंबी दूरी है, आपको पता है, आप ब्रेव हो तो शॉर्ट दूरी से भी जा सकते हो उस जगह पे, ठीक है। लेकिन जो ब्रेव नहीं है, टीमिड होंगे, तो वो लोग क्या करेंगे, लॉन्ग घूम के जाएंगे रास्ते को, ठीक है। तो आप याद रखना है, ब्रेव है तो संक्षेप होगा, ठीक है, ब्रेविटी। ऐसे याद रखना है कि ब्रेविटी में ब्रेव का सेंस आ रहा है तो संक्षेप, ठीक है। चलिए एंटोनिम्स की बात कर ले तो वो होगा लेंदीनेस, वर्बोसिटी। वर्बोसिटी मतलब क्या होता है, शब्दांबर, मतलब जो कि एक बहुत ज्यादा शब्द बात यूज करे, ठीक है, कोई बात कहने के लिए एक शब्द से ज्यादा शब्द का यूज कर ले, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट है ब्रिस्क। ब्रिस्क मतलब होता है तेज। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं रिस्क, अगर आपका बिजनेस रिस्क में हो तो आप कैसे जाओगे, बड़ी तेज तेज भाग के जाओगे, ठीक है। बी से ले लो, बिजनेस रिस्क में है या फिर आपका कोई भी चीज रिस्क में है, आप किसी भी चीज को रिस्क में डाले हो तो क्या करोगे, तेजी तेजी उस काम करोगे ताकि हम रिस्क खत्म करें, ठीक है। क्विक, विगोरस, एनर्जेटिक, ये सब क्या है, इसके सिनोनिम्स है, ठीक है। चलिए एंटोनिम्स की बात कर ले, वो हो जाएगा स्लो, स्लगिश, मतलब क्या होता है, आलसी, ठीक है। अगर आपकी गर्लफ्रेंड दिख जाए आपको पार्क में या फिर आपकी क्रश दिख जाए, अगर आप धीरे धीरे चल रहे होगे तो उसको देख के क्या करोगे, आप और भी तेजी में चलोगे ताकि उसे भी लगे कि आप बहुत ही फिट हो, एनर्जेटिक हो, ठीक है। तो ऐसे भी आप रिस्क को कर सकते हो। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं।
नेक्स्ट है ब्रूटलाइज। ब्रूटलाइज मतलब क्या होता है? निर्दयी व्यवहार, ठीक है। ब्रूटल मतलब निर्दयी होता ही है, ठीक है। इल ट्रीट, माल ट्रीटमेंट, हार्म, ये सब क्या है इसके सिनोनिम्स। मैल होता है बैड के लिए, ठीक है, तो मैल ट्रीटमेंट। तो आप यहाँ फिगर देख पा रहे हो कि कैसे इस बंदे को चेन भी किया हुआ है, इसका आंख पर भी पट्टी डाला हुआ है, इसे भी चेन में बांधा है, ठीक है। इसके साथ क्या कर रहा है? निर्दयी व्यवहार कर रहा है, ठीक है। आपको पिक्चर से क्लियर हो जाएगी, ठीक है। और वैसे भी आपने ब्रूटल बहुत जगह शब्द सुना होगा, तो ब्रूटलाइज मतलब निर्दयी व्यवहार, आपको चीज याद होंगी। ये सब इजी इजी वर्ड है जो आपको याद होने चाहिए, ठीक है। एंटोनिम्स की बात करें तो होगा एड असिस्ट, मतलब क्या होता है? सहायता करना, ठीक है। आपके जो सहायता करे, ठीक है, उसी को बोलते हैं एड। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन का सेशन आ गया। जैसा कि आपको पता है वन वर्ड का सब्स्टिट्यूशन का सेशन होता है, ठीक है। तो लास्ट क्लास में जो मैंने होमवर्क दिया था इनसाइटेबल डिजायर फॉर वेल्थ, तो उसका करेक्ट आंसर है एवराइस, ठीक है, लोभ। इसको मैंने आपको बता रखा है, कहाँ बताया तो Synonyms Antonyms में बड़े अच्छे तरीके से बताया था, फोटो लगा के, ये भी फोटो था और एक भी था कि क्या है, बंदे के पास एवरेज से ज्यादा राइस है, ठीक है, उसके पास एवरेज राइस है, लेकिन वो क्या चाहता है कि मुझे और भी राइस चाहिए, राइस किंग बनना चाहता है, मतलब क्या है, लोभ करना चाहता है, एवराइस, ठीक है। राइस एवरेज से ज्यादा है, मतलब क्या है, लोभ कर रहा है, ठीक है। ग्रीड इसके हो जाएंगे सिनोनिम्स। चलिए एक और होता है, आपको मैं दिखा दूं आगे, एवरेसियस। एवरेसियस मतलब क्या होता है? लालची, ठीक है, जिसको बहुत ज्यादा डिजायर वेल्थ का, ठीक है, having an extreme desire for wealth, जिसको सिर्फ पैसा ही पैसा चाहिए, ठीक है, कोई भी चीज थोड़ा सा दे दो उसका और भी डिजायर रहता है, नहीं नहीं और चाहिए और चाहिए, ठीक है। एवरेज से जो भी ज्यादा राइस होगा वो क्या कहेगा कि ये मेरा है, आवर आवर आवर, ठीक है, मतलब लालची है, सबको अपना बनाना चाहता है, ठीक है, एवरेज से कोई भी चीज ज्यादा ही चाहता है, तो एवरेसियस आप इसको याद रखना, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है एवियरी। एवियरी मतलब क्या होता है? पक्षी साल। पक्षी साल क्या होता है? मतलब a place where birds are kept, ऐसा जगह जहाँ पे पक्षियों को रखा जाता है, ठीक है। अगर आप जू में गए होगे या सेंचुरी में गए हो तो देख पा रहे हो कि बड़ा सा नेस्ट बना के पक्षियों को वहां रखा जाता है, उसी को बोलते हैं एवियरी, पक्षी साल, ठीक है। जैसा कि आप देख पा रहे होंगे इस पिक्चर कि यहाँ पे रखा गया है पक्षियों को, सारी सुख सुविधा दे दी गई है यहाँ पे रहने के लिए, ठीक है। इन्हें समय समय पर भोजन दे दिया जाता है, लेकिन इनको पिंजरे बंद करके रखा जाता है। आज़ादी तो छीन ली जाती है लेकिन सारी सुख सुविधा मिलती है, पर ऐसी सारी सुख सुविधा का क्या मतलब जब आपके पास आज़ादी ही ना हो, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं। नेक्स्ट है एविसाइड। एविसाइड मतलब क्या होता है? पक्षियों को मारना, ठीक है, किलिंग ऑफ बर्ड्स मतलब एविसाइड। अभी देखो, अगर अभी आप देखो साइड, ठीक है, साइड को ले लो कि अगर आप रोड के साइड में देखो, अभी जाओ साइड में देखो तो क्या होता है, पक्षियां मरे हुए मिलते हैं, तो एविसाइड मतलब पक्षियों को मारना, ठीक है। देख पा रहे हो इस पिक्चर से कैसे पक्षियां मरी पड़ी हैं, ठीक है, किलिंग ऑफ बर्ड्स होता है एविसाइड, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर ले। नेक्स्ट है एविडिटी।
ठीक है, एविडिटी मतलब होता है उत्सुकता, ठीक है। इसका मैं अच्छा Mnemonics बनाता हूँ, बताता हूँ आपको, ठीक है, आपको चीजें लंबे समय तक याद रहेगी। जैसा कि आपको पता है कि मैं क्या बताता हूँ, ठीक है। तो ये बंदा था, इसको किसी क्रश ने, इसके क्रश ने क्या दिया, इसको नंबर दिया, लेकिन खो गया इससे। तो ये क्या कह रहा कि अभी तो दी थी नंबर, कहाँ गया कहाँ गया, बेचारा सैड है कि अभी तो दी थी नंबर, कहाँ है कहाँ है, वो खोज रहा है फोन में। जब उसको मिल गया तो उसके चेहरे पे क्या आ गई, स्माइल आ गई, ठीक है। तो मतलब क्या था, उत्सुकता थी उसमें कि अभी तो दी थी नंबर, कहाँ चला गया, जल्दी जल्दी मैं खोजूं। तो क्या है, ये उत्सुकता है, ठीक है। तो एविडिटी से आप इसे ऐसे याद रखना, अभी तो दी थी, क्या नंबर दी थी किसने, तो क्रश ने, ठीक है। तो कीन इंटरेस्ट और इंथुजियाज्म, ठीक है, आपका इंटरेस्ट भी बहुत ज्यादा इंटरेस्ट है, ठीक है आपको, और इंथुजियाज्म भी है, एनर्जेटिक भी हो आपकी, नहीं नहीं जल्दी जल्दी खोज लूँ, अभी जो नंबर दी थी फिर कॉल लगा के आराम से बात करूंगा, ठीक है। आई होप कि आपको चीज़ें क्लियर हो गई होगी, आप समझ गए होंगे। तो चलिए नेक्स्ट आगे बात कर लेते हैं। तो जैसा कि आपको पता है कि नेक्स्ट हमारा ईडियम एंड फ्रेजेज के सेशन होते हैं, ठीक है। तो आज का जो पहला ईडियम है वो है एन अबाउट टर्न। मतलब क्या होता है, अगर आप अबाउट टर्न ले लो, आप ऐसे थे इस डायरेक्शन में अबाउट टर्न लेते हो तो सीधे डायरेक्शन बदल लेते हो, कंप्लीट क्या हो जाता है, चेंज हो जाता है। एन अबाउट टर्न मतलब क्या होता है, कंप्लीट चेंज ऑफ ओपिनियन, मतलब क्या कि विचार का पूर्ण परिवर्तन, ठीक है। आपको कोई बोलता है जैसे आप ट्रेड करते हो तो अबाउट टर्न, तो आप सीधे अगर ईस्ट में देख रहे हो तो वेस्ट में देखने लगोगे, नॉर्थ में देख रहे हो तो साउथ की तरफ फेस कर लोगे। मतलब क्या होता है कि आपका जो ओपिनियन है कंप्लीटली चेंज होता है, थोड़ा बहुत चेंज नहीं होता, कंप्लीट चेंज होता है। देख पा रहे होंगे कि ऐसा साइन बना होते हैं जहाँ पे अबाउट टर्न होते हैं, ठीक है, कंप्लीट चेंज होता है। आप इस डायरेक्शन में जा रहे हो और कंप्लीट चेंज हो जाता है आपका डायरेक्शन, ठीक है। चलिए आई होप आपको समझ आ गया होगा। तो आगे बढ़ते हैं। तो नेक्स्ट जो ईडियम है वो है an account which is in red, ठीक है। रेड मतलब क्या होता है, खतरा। लाल जहां भी संकेत आता है तो क्या होता है, खतरे का निशानी होता है, ठीक है। मतलब क्या होता है, दैट विच इज ओवरड्रॉन। क्या मतलब है कि ऐसा खाता जिसमें निकाली गई राशि जमा की गई राशि से अधिक हो, ठीक है। जैसा कि अगर आप कॉलेज में होते हो तो आपके अकाउंट में क्या होता है कि पापा पहले से भी पैसे रख दिए होंगे पाँच हजार रुपये, अब बोले होंगे कि बेटा तुम्हारा चार हजार ही क्या है पॉकेट मनी है, तो इतना ही आप फिक्स कर लो कि आपका राशि था, ठीक है। लेकिन आपने कितना निकाल लिया, पाँच हजार निकाल लिया, तो जमा हुआ चार हजार, आप निकाल रहे हैं पाँच हजार, तो लॉस में ही जा रहे हो, ठीक है। तो इसी को बोलते हैं an account which is in red, ठीक है, खतरे के निशान पे, क्योंकि जमा की गई राशि से आप ज्यादा अधिक नि-, निकासी कर रहे हो, ठीक है। चलिए आई होप आप समझ गए होंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं।
नेक्स्ट जो ईडियम है वो है एन आर्म चेयर क्रिटिक, ठीक है। आप इस दादाजी को देख पा रहे होंगे कैसे चेयर पे बैठे हैं आराम से और सजेशन दे रहे हैं। मतलब क्या होता है कि someone who gives advice based on theory not practice, ठीक है, केवल सिद्धांत के आधार पर सलाह देने वाला व्यक्ति जो कि व्यवहारिक रूप से काम नहीं आता है, ठीक है। तो ऐसा होता है कि बहुत सारे लोग होते हैं जो कि थ्योरी थ्योरी पढ़ते हैं, ठीक है। अगर आप केमिस्ट्री का exam दे लो, केमिस्ट्री के सब्जेक्ट देख लो, तो उसमें अगर आप थ्योरी थ्योरी पता होगा तो थ्योरी से हमेशा प्रैक्टिकल अलग होता है। सर ने बता दिया कि थ्योरी में ऐसे डालोगे ये लिक्विड ऐसे हो जाएगा, आपको ये रिजल्ट आ जाएगा, लेकिन जब आप प्रैक्टिकल देने जाओगे तो बहुत सारे फैक्टर होते हैं, रिजेंट्स वगैरह होते हैं, तो उन सब के कारण आपका रिएक्शन अलग ही हो जाता है। तो इसी को बोलते हैं एन आर्म चेयर क्रिटिक, मतलब कि ऐसा व्यक्ति जो कि सिर्फ थ्योरी थ्योरी बात पे बेस्ड पे एडवाइस दे देता है आपको, लेकिन प्रैक्टिस में लाता ही नहीं चीजों को, तो प्रैक्टिकल चीज अलग होती है, ठीक है। अगर आप इलेक्ट्रॉनिक्स पढ़ो तो सर्किट डायग्राम जो बना होता है थ्योरी में वो परफेक्ट होता है, लेकिन जब आप इसको प्रैक्टिकल करने जाओगे तो आपको उसमें बहुत सारी चीजें हेर फेर करनी पड़ेगी। क्यों? क्योंकि वो जो होता है स्टैंडर्ड हर्ट्ज पे होता है। मान लीजिए कि यहाँ का सिक्सटी हर्ट्ज है और कहीं और विदेश का फिफ्टी हर्ट्ज पे वर्क करता है कोई भी चीज, तो आपको इसको टैकल करना पड़ेगा। तो थियोरेटिकल तो आपको वही सर्किट रहेगा, लेकिन जब आप प्रैक्टिकल करोगे तो चीजें अलग होती है। इसलिए बोलते हैं आर्म चेयर क्रिटिक, ऐसा व्यक्ति जो सिद्धांत के आधार पर सलाह दे देता है लेकिन व्यवहारिक रूप से कोई काम नहीं आता है, क्योंकि प्रैक्टिकल चीज अलग होती है, ठीक है। आई होप आप लोग बहुत अच्छे से समझ गए होंगे इस चीज को, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं तो बात करते हैं अगला ईडियम। तो अगला ईडियम है an arrow in the quiver, मतलब क्या है, उपलब्ध विकल्पों में से एक विकल्प, strategy that can be followed. Quiver, arrow मतलब क्या होता है आपको पता होगा, ठीक है। एरो मतलब होता है तीर और क्यूवर मतलब होता है तर्कस। ये तर्कस में आप देख पा रहे होंगे कि एक तीर तो आप रखते नहीं हो, बहुत सारे तीर रखोगे ना। आप कहीं युद्ध लड़ने जा रहे हो और तर्कस में एक ही तीर लेके जा रहे हो तो क्या होगा, आप मारे जाओगे। तो बहुत सारा तीर है, उसमें से आपको एक तीर चूज करना है, मतलब क्या है कि उपलब्ध विकल्पों में से एक विकल्प चुनना है, ठीक है। तो आपके पास बहुत सारा स्ट्रेटेजी है, ठीक है, लेकिन आप उसमें से एक बेस्ट स्ट्रेटेजी निकालते हो उसको फॉलो करते हो, वही बोलते हैं an arrow in the quiver, ठीक है। चलिए, आई होप आप लोग समझ गए होंगे। तो नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट जो ईडियम है वो है एन article ऑफ फेथ, ठीक है। मतलब क्या है, दृढ़ विश्वास, ठीक है, अ फर्मली हेल्ड बिलीफ, मतलब आपका स्ट्रांग बिलीफ हो कोई भी चीज पे, ठीक है। जैसे इस बंदे को है कि ये इस पत्थर को ऊपर की तरफ ढकेल देगा, इंक्लाइंड प्लेन है उससे कोई मतलब नहीं, लेकिन इसको फर्मली बिलीफ है, मतलब क्या है, इसको पास दृढ़ विश्वास है, बहुत ही स्ट्रांग बिलीफ है इसके पास कि हम अगर इसको धक्का देंगे तो ये हमारा जो पत्थर है ऊपर तक चला जाएगा पहाड़ पे, ठीक है। तो इसी को बोलते हैं एन article ऑफ फेथ, ठीक है। आई होप आपको चीजें क्लियर हो गई होंगी। तो हम आगे बढ़ते हैं, चलिए आगे बात करते हैं।
तो जैसा कि आपको पता है, अगर आप हमारे क्लास से जुड़े होंगे तो आपको पता होगा कि एक पेंडोरा बॉक्स होता है जिसे हम की लेके जाते हैं और ओपन करते हैं तो उसमें से क्या निकलता है। अगर आप रेगुलर होंगे तो आपको पता होगा चीज़ें, अगर आप नए हैं तो मैं बता दूं कि पेंडोरा बॉक्स ओपन होता है तो उसमें से निकलते हैं हंड्रेड गोल्डन रूल्स। किस चीज़ के? तो english grammar के। और ये हेल्प कहाँ आते हैं? तो एरर detection में या फिर सेंटेंस इंप्रूवमेंट के क्वेश्चन में, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है किसी भी exam के लिए, क्योंकि आपको मैक्सिमम आपको सेंटेंस इंप्रूवमेंट या एरर detection के क्वेश्चन देखने को मिलेंगे और बाकी जो सिक्सटी परसेंट होते हैं वो vocab के क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो एक साथ हम सौ रूल तो डिस्कस नहीं कर सकते, बहुत लंबी क्लास हो जाएगी, ठीक है। तो हम क्या करते हैं कि डेली एक एक रूल डिस्कस करते हैं अपने क्लास के साथ, ठीक है। तो अभी तक हम लोगों ने पच्चीस रूल डिस्कस कर लिए, आज हम ट्वेंटी सिक्स रूल डिस्कस करेंगे। तो एक रूल इसलिए डिस्कस करता हूँ ताकि आप रूल समझो, ठीक है, उस पर बेस्ड क्वेश्चन आप खुद से प्रैक्टिस करो तो चीज बहुत क्लियर हो जाएंगी। और ये सब exam में पूछे जाते हैं, ऐसे ही रूल्स के बेसिस पे आपको एरर detection वाले क्वेश्चंस मिलते हैं, ठीक है। तो आज का क्या कह रहा है रूल कि a past tense in main clause may be followed by a present tense in subordinate clause when the subordinate clause express a universal truth, ठीक है। जहां भी बात यूनिवर्सल ट्रूथ की आ जाएगी, अगर वो सबऑर्डिनेट क्लॉज में यूनिवर्सल ट्रूथ की बात कर रहा है, अगर आपका मेन क्लॉज जो है वो अगर पास्ट में भी है तो कोई फर्क नहीं पड़ता, पास्ट में हो फ्यूचर में हो किसी भी टेंस में हो, आपका मेन क्लॉज कोई फर्क नहीं पड़ता। जो यूनिवर्सल ट्रूथ होगी वो हमेशा सिंपल प्रेजेंट टेंस में ही होता है, ठीक है। आप इस चीज को याद रखना। देख लो आप सेंटेंस में कि our teacher say that the earth moved round the sun, ठीक है। तो ऐसा थोड़े है कि पहले मूव करता था लेकिन अब मूव नहीं करेगा, तो वो तो यूनिवर्सल चीज है कि हमेशा मूव करेगा कहाँ, राउंड द सन, ठीक है। तो सही क्या हो जाएगा इसका, करेक्ट क्या हो जाएगा कि our teacher say that earth moves round the sun, ठीक है। आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे सिंपल प्रेजेंट में हम इसको लिखते हैं, ठीक है। यूनिवर्सल ट्रूथ वाली सारी चीजें सिंपल प्रेजेंट में ही होती है, ठीक है। चाहे आप कुछ भी कर लो, एक्टिव पैसिव कर लो, ठीक है, या फिर आप क्या बोलते हैं डायरेक्ट इनडायरेक्ट कर लो, तो यूनिवर्सल ट्रूथ हमेशा जैसे फॉर्म में वैसे ही फॉर्म में रहेगा। Sun rise in the east तो ईस्ट में ही राइज करेगा, कोई चांस नहीं है कि सौ साल पहले ईस्ट में करता था अब सौ साल बाद वेस्ट में हो जाएगा, ठीक है। तो ये सब यूनिवर्सल ट्रूथ है जो कि बदल नहीं सकती। चलिए आई होप आपको समझ आ गई होगी चीजें, तो आगे बढ़ते हैं। तो जैसा कि आपको पता है कि प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन प्रैक्टिस करते हैं, ठीक है। तो इसके लिए आपको मिलते हैं दस सेकेंड और आपको आंसर करने पड़ते हैं क्वेश्चन के, ठीक है। और अभी तक हमने एट दिसंबर के शिफ्ट वन की बात कर ली है, तो आज बात है शिफ्ट टू की, ठीक है। तो आपको Antonyms बताना एडवांस का, दस सेकेंड मिलेंगे। चार ऑप्शन है, प्रीसम्पटस, ऑपरेटिव, रूडिमेंट्री, लैकडेसिकल, ठीक है।
आई होप आप लोग करेक्ट आंसर कर लोगे, ठीक है, आप लोग के लिए इजी वर्ड है ये। चलिए इसी के साथ टाइम अप हो गया है। अगर आप लोगों ने आंसर नहीं किया तो मैं इसका सही आंसर बता दूं। इसका जो सही एंटोनिम्स हो जाएगा वो होगा रूडिमेंट्री, ठीक है। एडवांस मतलब क्या होता है? एडवांस को आप बोल सकते हो न्यू बोल सकते हो, मॉडर्न बोल सकते हो, जो आधुनिक होता है, ठीक है। एडवांस है मतलब कि आधुनिक है, ठीक है, अप टू डेट है, ठीक है। प्रीसम्पटस मतलब क्या होता है, ठीक है, पहले रूडिमेंट्री की बात कर ले। रूडिमेंट्री मतलब होता है इनिशियल, जो कि बीते समय का हो, ठीक है, जो प्राइमरी हो, प्रारंभिक बोल सकते हो, इनिशियल, ठीक है, और बेसिक भी बोल सकते हो आप इसको, ठीक है। चलिए प्रीसम्पटस मतलब क्या होता है? प्रीसम्पटस मतलब होता है बोल्ड, ठीक है, जिसको आप बोल सकते हो प्रीसम्पटस को क्या बोल सकते हो, बोल्ड बोल सकते हो, चीकी बोल सकते हो, ठीक है। ये सब क्या है, इसके सिनोनिम्स है। ऑपरेटिव क्या होगा, जो वर्किंग हो, ठीक है, जो कार्यकारी हो, ठीक है, वर्किंग हो बोल सकते हो, एक्टिंग बोल सकते हो। लैकडेसिकल मतलब क्या है? लैकेडेसिकल मतलब क्या होता है? मतलब होता है भावुक। क्या होता है? भावुक, ठीक है। भावुक कौन होगा? इमोशनल, ठीक है, इमोशनल, ठीक है, ये इसके सिनोनिम्स हो गए। और एक वर्ड याद आ रहा है मुझे, mushy, M U S H Y, ठीक है, ये भी होता है, तो आप इसको याद रखना, ध्यान में रखना वर्ड को। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि आपको ईडियम का मतलब बताना है। ईडियम क्या है? प्ले इट बाय ईयर। चार ऑप्शन है, to improve, to listen carefully, to do something without special preparation, to plan, ठीक है। तो फटाफट आंसर कीजिएगा। चलिए इसके साथ समय सीमा समाप्त हो गई। तो इसका जो राइट आंसर है इस ईडियम का, प्ले इट बाय ईयर, तो वो है third number, to do something without special preparation, ठीक है। चलिए आगे बात कर लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे एंटोनिम्स पूछा है विजिलेंट का, ठीक है, बहुत ईजी है, ड्यूबियस, नेग्लिजेंट, रोबुस्ट, स्टैग्नेंट। फटाफट आंसर करेंगे आप लोग कमेंट बॉक्स में। चलिए इसी के साथ टाइम अप हो गया। आई होप आप लोग सभी ने सही आंसर किया हो। तो इसका जो सही आंसर है वो है नेग्लिजेंट, ठीक है, बहुत ईजी वर्ड था आज का। विजिलेंट मतलब आपको पता है जो जागरूक होता है, ठीक है, वॉचफुल होता है। चलिए लिख दूं वॉचफुल, और क्या बोल सकते हो, वेयर, ठीक है, और स्लीपलेस बोल सकते हो, जो सोएगा ही नहीं तो वॉचफुल ही होगा, ठीक है। ड्यूबियस मतलब क्या होता है, संगीत, संदिग्ध होता है, ठीक है, जिस पे आपको शक, ठीक है, सस्पेक्टेड बोलते हो, सस्पेक्टेड, और क्या बोलते हो, डाउटफुल, ठीक है, जिस पर आपको डाउट हो जाता है, ठीक है। नेग्लिजेंट मतलब क्या होता है? लापरवाह, ठीक है, जिसको कोई परवाह ना हो, लापरवाह हो, रेकलेस बोल सकते हो आप इसको, रेकलेस बोलते हैं, और क्या बोलते हैं, केयरलेस बोलते हैं, ठीक है, और सुपाइन भी बोलते हैं, ठीक है, ठीक है। तो आगे बात करते हैं रोबुस्ट। रोबुस्ट आपको पता होगा मजबूत होता है, ठीक है, इसको आप बोल सकते हो ड्यूरेबल, सस्टेनेबल, स्टडी लिख देता हूँ, एक वर्ड है स्टडी, ड्यूरेबल सस्टेनेबल तो आपको पता ही होगा, इजी है, स्टडी भी होता है, ठीक है। चलिए स्टैग्नेंट की बात कर ले तो स्टैग्नेंट मतलब क्या होता है? आलस, ठीक है, ऐसा आलसी बोल सकते हो, स्टैग्नेंट जो होता है आलसी होता है, ठीक है, लेजी बोल सकते हो आप इसको, स्टैटिक बोल सकते हो, जो स्थिर हो वो आलसी ही होगा, स्टैटिक होगा तो, ठीक है, कांस्टेंट भी बोल सकते हो। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट जो वर्ड है आपको सिनोनिम से बताना है पॉन्डर का, ठीक है, चार ऑप्शन है, ब्रीफ, कंटेम्पलेट, साई, हेजिटेट, ठीक है। चलिए बहुत ईजी है, दस सेकंड काफी था आपको लोगों के लिए। चलिए इसी के साथ टाइम अप हो गया, तो आई होप आप सभी लोगों ने सही सही आंसर कर दिया होगा, और नहीं किया होगा तो मैं बता दूं इसका जो सही आंसर है वो है कंटेम्पलेट, ठीक है। पॉन्डर मतलब होता क्या, ठीक है, पॉन्डर का सिनोनिम्स कंटेम्पलेट है, तो पॉन्डर कंटेम्पलेट मतलब होता क्या है, मतलब क्या होता है, विचार करना। क्या होता है, विचार करना, ठीक है। तो आप इसको क्या बोल सकते हो, विचार कब करते हो, जब कुछ सोचते हो, तो थिंक भी इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे, ठीक है। ओपाइन भी होता है और मल भी होता है, चलिए मैं यहाँ लिख दूं एम यू डबल एल, ठीक है। तो ये सब इसके सिनोनिम्स है। ब्रीफ आपको पता है संक्षिप्त में, ठीक है, इसको बहुत बार कर चुका हूँ, ब्रीफ, कंसाइज, टर्स, ठीक है, ये मैंने प्रीवियस क्लास में ही कराया था, टर्स का ही और आपको बताया था सिनोनिम्स ब्रीफ वगैरह, तो ये आप कर सकते हो। साई मतलब क्या होता है, आह जो भरते हैं ना उसी को बोलते हैं साई, ठीक है, इसको हीव भी बोलते हैं, ठीक है। चलिए हेजिटेट मतलब आपको पता है संकोच करना, जो संकोची पर्सन होते हैं हेजिटेट करते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। हेजिटेट को डाउट भी बोल सकते हो, संकोच क्यों करेगा, जब वो डाउटफुल होगा, ठीक है, डाउट में होगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट आपको एंटोनिम्स बताना है एंजाइटी का, बहुत ईजी है, चार option, agitation, relief, stress, discomfort. बड़ी आसानी से आप इसको एलिमिनेशन से भी कर सकते हो, ठीक है। तो दस सेकंड बहुत काफी था आपके लिए, तो सबको पता होगा इसका सही आंसर आप लोगों ने कर ही दिया होगा। तो एंजाइटी का जो सही आंसर है वो होगा रिलीफ, ठीक है। एंजाइटी मतलब क्या होता है, चिंता, ठीक है, चिंता और चिंता में थोड़ा का अंतर होता है, ठीक है, तो ज्यादा चिंता नहीं करनी चाहिए, ठीक है। कंसर्न बोल सकते हो, आप किसी के बारे में कंसर्न कर रहे हो, केयर कर रहे हो, उसका मतलब क्या कर रहे हो, चिंता कर रहे हो, ठीक है। और एजिटेशन भी होता है, एजिटेशन भी होता है, ठीक है। तो ये भी इसके सिनोनिम्स ही हैं। एजिटेशन जो है क्या है, इसके सिनोनिम्स है, ठीक है। रिलीफ मतलब क्या होता है, आराम, ठीक है। आपको कोई भी चीज से आराम पहुंचे, कंफर्ट, कंफर्ट, रेस्ट, पीस, ये सब क्या है, ईज, ठीक है, ये सब क्या है, इसके सिनोनिम्स है। स्ट्रेस मतलब क्या होता है, स्ट्रेस मतलब होता है तनाव, चिंता और तनाव अलग चीज होती है, ठीक है, अब याद रखना, थोड़ा का अंतर होता है, ठीक है। आप इसको बोल सकते हो टेंशन, थोड़ा का अंतर होता है बस, ठीक है। और क्या बोल सकते हो, टेंशन बोल सकते हो, स्ट्रेन भी बोल सकते हो, ठीक है, स्ट्रेन, ठीक है। डिस्कम्फर्ट आपको पता है, डिस्कम्फर्ट मतलब क्या होता है, बेचैनी। अगर आपको डिस्कम्फर्ट होता है, बेचैन हो जाते हो, ठीक है, रेस्टलेस हो जाते हो, ठीक है, ठीक है। और क्या बोल सकते हो, डीथर, डीथर भी होता है, ठीक है। चलिए आगे बात कर लेते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कर रहा है, आपको ईडियम का मतलब बताना है। ईडियम क्या है, कम इन हैंडी, बहुत ही इजी ईडियम है, चार ऑप्शन है, be sold, bring luck, cause trouble, be useful, ठीक है। बहुत ही इजी ईडियम है, आई होप आप सभी लोगों ने आंसर कर ही दिया होगा। दस सेकेंड बहुत काफी था आपके लिए। तो इसका जो सही आंसर है वो क्या है, बी यूजफुल। हैंडी है मतलब हाथ में आ रहा है, आसानी से आ रहा है, मतलब क्या है, आपके बहुत ही काम का चीज है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट आपको इस ओ डब्ल्यू एस का ओ डब्ल्यू एस बताना है इस ग्रुप ऑफ वर्ड के लिए। क्या है word, a man who remains unmarried, ठीक है। तो इसके लिए आपको बताना है, बहुत ही ईजी है। आपको कब से कब तक बताना है, फाइव थर्टी पी एम से लेके सेम डे टेन पी एम तक आपको बताना है, ताकि मैं आपके कमेंट इंक्लूड कर सकूं क्लास में, अदरवाइज मैं नहीं कर पाऊंगा, उसके लिए क्षमा चाहता हूं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं फिर। तो आज के लिए बस इतना ही। आपको आज का क्लास कैसा लगा हमें जरूर से जरूर बताएं कमेंट करके। अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दे, चैनल को सब्सक्राइब कर दे और अपने दोस्तों में शेयर कर दे जिन्हें कंप्लीट english की तैयारी करनी है बहुत ही कम समय में, ठीक है। अगर आप देख पा रहे हो तो हमारी क्लास सत्ताईस मिनट हुई होगी, हार्डली सत्ताईस मिनट होगी, सत्ताईस से अट्ठाईस मिनट में क्लास खत्म हो जाती है, जिसमें हम बहुत सारे vocab भी डिस्कस कर लेते हैं, इंपॉर्टेंट रूल्स भी डिस्कस कर लेते हैं, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस भी vocab के सॉल्व कर लेते हैं। तो ये कंप्लीट क्लास है आपका, कम टाइम में सारी चीजें मैं बता देता हूँ क्योंकि आपका टाइम बहुत ही वैल्यूएबल है, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही, नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं, कुछ नया लाता हूँ, ठीक है। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।